यह नीचे का सेट अप है यहाँ पर प्लेइंग एरिया बनाया हुआ है देख सकते हैं आप बास से लोहे से ताकि बगरियों को खोल करके छोड़ा जा सके कुछ एक्टिविटी हो सके फिजिकल एक्टिविटी उनकी वर्जिश हो सके वहाँ सके यह नीचे का सेट अप है यहां से इंटरंस है दिखाते हैं आपको अब यह नीचे का सेट अप है देखिए इसमें कुछ सिरोही दिखेने को मिलेगी आपको ब्लैक बंगाल कुछ बर्बरी देखिए यह प्रीडर है बर्बरी का काफी शांदार ब्रीडर है देख सकते हैं आप बहुत रुबाबदार प्रीडर इसका दिखाते हैं आपको जर को हैं यह देखिए यह पिसमें अच्छे है कि बकरी बच्चे की बेतान हो अच्छे कौलिडरी आप्सार पैद्साम जो तौकि बैया यह तिखिग रहां इसा प्लाइक बंगाल की बक्री है यह शिरोही की और यहां बच्चे है कुछ इसारे बच्चे हैं इसमें कुछ बक्रिया होगी और कुछ खसी होगे ये बीडल है बीडल का बीडल है ये इनका पूरा नीजे का सिट अफ है जानवर इसमें कम है उपर जादा जानवर लगे हमको काफी बेहतरीन है सिट अब इनका और शौक का सिट अफ है या यह पर परीडर आप नुछ देख सकते हैं कि इसकी पिनावर देखें जालो देखिए काफी वेद्रीडर है मुझबूत सिंग में हैं सिंग की मोड़ाई देखिए आप और काफी अग्रेसिव है जो भी बच्चा आप इस फार्म पर देखा आपने ये इस ब्रीडर गया है देख सकते हैं आप आप अब काफी अच्छी हाइड लंड का बच्चा है हटाने की नहीं है बस शॉप के लिए दिखाये जारा आपको ब्रीडर में जो होना चाहिए अच्छा प्रीडर कि शाव कम पीटा है और उसका जो सीना होना है पैर मजबूत रहता है इसको मंगाया गया है बाहर से पंजाब से मंगाया है अगले बार मैं जब आओंगा तो आपको इसका रिजर्ट दिखाऊंगा कान की लंबाई देखिए पत्ते कान में और काफी अच्छी लंबाई है चोडाई भी अच्छी है और बहुत प्यारा ब्रीडर है अभी अग्रेसिव नहीं है जादा क्योंकि बच्चा है थोड़ा स चीज़ बनेगी अभी हाइट देखिए जरा सीना वीना देखिए देखिए खुब्सूरत बहुत है अभी नहलाया नहीं कि इसको तो गंदा है मौसम में ठीक हो जाएगा नहला ले जब नहा लेगा तो काफी अच्छा लगेगा ये पेस देखिए काफी रोमन नोस है इसकी और पंच पेस में है बहुत प्यारी चीज़ है थोड़ के दिखाते हैं आपको चाँ आँ देखिए इदा माकिब बच्चा है अटाने के लिए नहीं है सिर्फ शॉक के लिए दिखाय जा रहा आपको इस वीडियो को यहीं एंड करत में तब तक लिए बाइबाय थैंक्स फर वाचिंग बीटी व्लोग थैंक यू